अंतरास्टी क्रिकेट स्टेडियम धरमशाला में 15 स्टंबर को भारत दक्षिन अफरीका की टीमों के बीच खेले जाने वाला T20 मैच के लिए महमान दक्षिन अफरीका की टीम धरमशाला पहुँच गई है टीम विशेश बिमान में स्वार होकर दिल्ली से कांगडा एरपोर्ट पहुँची कांगडा एरपोर्ट पर एच्पी सीय पदादिकारियों ने टीम का बेलकम किया और उसके बाद टीम को सीधे धरमशाला ले जाये गया अंतरास्टी क्रिकेट स्टेडियम धरमशाला में 15 स्टंबर को बारत दक्षिन अफरीका की टीमों के बीच खेले जाने वाले टी-20 मैच के लिए महमाल दक्षिन अफरीका की टीम धरमशाला पहुँच की है टीम बिचेश बीमान में सवार होकर दिली से कांगड़ा एरपोर्ट पहुँची कांगड़ा एरपोर्ट पर एच पी सीए पदादिकारों ने टीम का वेलकम किया इसके बाद टीम को सीधे दरमशाला ले जाया गया दक्षिन अफरीका की टीम छे दिन तक स्टेडियों में दिन के एक सतर में अभयास करेगी जबकि बारतिय टीम सिर्फ 14 स्टमबर को मैदान में पसीना भाईगी शेडियोल के मुताविक दक्षिन अफरीका की टीम दोपेर दो बजे से पांच बजे तक स्टेडियम में अभयास करेगी जबकि टीम इंडिया टीम स्टमदर को दोपेर बाद धरमशाला पहुँचेगी इस दिन टीम अभयास नहीं करेगी 14 स्तंबर को दक्षिनी अफरीका टीम सुबह 9 से 12 तक जब की बारती टीम दो फैर बाद 2 बजे से 5 बजे तक अभ्यास करेगी मैडान पर ओरती मैडी तक नियरा बोतेने की तक जिवTr relationship की वादनMaybe दायार मैडन फुरी मैड की गाई है मैडान वने पुरी तरह से तयार है और होटल पूरी तरह से तयार है केवल मैड गया है लोगे भी उसाइब इस तरह कर देखते हैं। बहुत उसाइब कि दो हजाब सत्रा के बाद जो है वो पहली बार जो है यहां पर कोई मैट का आयोजन जो है वो हो रहा है। तो यहां के ब्यावसाई है होटल ब्यावसाई है। कारकरब में एक बार फिर बक तो चला है शोड़ से वह काई मिलते हैं ब्रेक के बाद।